इस वीडियो में हम राइपूर शहर की दस सबसे अधिक लोग प्रिय परेटन्स्थल के बारे में बताने वाला हूँ, जिसे देखने के बाद आपका भी दिलखुशी से जूम उठेगा, और नमबर नौ को देखना ना बिलकुल भी ना भूले, नमबर एक, महंत घासीदास स् पर रखा गया यह संग्रहाले, इतिहास के प्रती उत्साही और पुरातत्व में रुची रखने वालों के लिए अवश्य देखने लायक है। के साथ-साथ पाशान यूग की कलाकृतियों को भी संरक्षित करता है। दो मनजिला परिसर के भीतर एक सुन्दर पुस्तकाले भी है, जिसमें अमूले पुस्तकें और अभिलेक हैं। जब आप बच्चों के साथ यात्रा कर रहे हों तो रायपूर में अपनी तरह का अनोखा उर्जा पार्क, उर्जा पार्क एक बड़िया विकल्प है। शहर के केंदर के करीब स्थित, यह पार्क कई एकर हरीबरी भूमी पर फैला हुआ है, जो पिकनिक के लिए बिल्कुल उप्यूक्त है। इसमें नौकायन के लिए एक जील, कुछ विज्ञान प्रदर्शनी और एक संगीत में फवारा है। पार्क के भीतर कुछ पूर्जवाइंट हैं, जो आपकी भूग को शांत करने के लिए बुनियादी स्नैक्स परोस्ते हैं। पार्क का रखरखाव बहुत अच्छी तरह से किया गया है, और यह बिल्कुल साफ है। इसलिए सुनिश्चित करें कि आप इस छेत्र में गंदगी न फैलाए। विवेकानन सरोवर, रायपुर विवेकानन सरोवर स्थानिय लोगों का पसंदीदा है, और रायपुर में घुमने के लिए सबसे अनुशनसित स्थानों में से एक है। यदि आप शहर की शांत गती का आनंद लेते हुए कुछ घंटे शांती और शांती से बिताना चाहते हैं, तो बिना कुछ सोचे समझे यहां आ जाएं। ऐसा कहा जाता है कि स्वामी विवेकानन जील के करीब रहे थे और इसके तक पर ध्यान करते हुए काफी समय बिताया था। उनकी प्रतिमा कुछ साल पहले श्रधान जली के रूप में जील पर बनाई गई थी और तब से यह रायपूर के सबसे अधिक देखे जाने वाले स्थानों में से एक है। आप यहां पिक्निक बास्केट ले सकते हैं और शानदार मूर्ती के नीचे दिन का आनन्द ले सकते हैं या सरोवर में नौकायन के लिए जा सकते हैं। नबर चार, नया रायपूर सेंट्रल पार्क, रायपूर नए रायपूर में स्थित यह खूबसूरत पार्क रायपूर को एक परेटक नुकूल शहर बनाने की दिशा में एक प्रयास है यह पार्क एक विशाल चेतर में फैला हुआ है और यह भविश्यवादी अधुनिक वास्तुकला और हरे भरे स्थानों का एक संयोजन है बच्चों के लिए बहुक्तिविधी क्षेतर, एक कृत्रिम जील, जॉगिंग पत, एमफी थीएटर और एक योग केंद्र के साथ यहां दोपहर का समय अकेले या परिवार के साथ समय बिताने का सही तरीका है पार्क में एक कैफे और भोजन परोसने वाली कुछ दुकाने हैं, लेकिन आप अपनी खुद की पिकनिक टोकरी भी ले जा सकते हैं नंबर पांच, नंदन वन चिडियागर, रायपूर नंदन वन चिडियागर, रायपूर शहर में हाल ही में शामिल हुआ है और यह एक शांदार अनुभव है चोटी बसों में सफारी की सुविधा प्रदान करने वाला यह चिडियागर भालू, हिरन, बाग और मगरमच्च सहित विभिन प्रकार के जानवरों का घर है वर्तमान में चिडियागर चार प्रकार की सफारी प्रदान करता है जिसमें टाइगर सफारी, हर्बिवोर सफारी, लायन सफारी और भालू सफारी शामिल है सफारी के बाद आप एक छोटे बोटिंग सेशन के लिए भी जा सकते हैं इसे देश के सबसे बड़े रोपित जंगलों में से एक माना जाता है और यह धीरे धीरे रायपूर में एक लोगप्रिय आकर्शन बनता जा रहा है सुन्दर दूधा धारी मट और मंदिर प्राचीन महराजबंध नदी के किनारे स्थित है यह मंदिर सत्रवी शताबदी के दौरान बनाया गया था और यह भगवान राम को समर्पित है इसमें कई आश्चरेजनक भित्टी चित्र हैं जिनकी आप परिसर और नदी के दृष्य के दौरान प्रशंसा कर सकते हैं यह मंदिर स्वामी बलभद्रदास को समर्पित एक मठ के साथ अपना स्थान साजा करता है जो केवल दूद पर जीवित रहते थे और अनाज नहीं खाते थे इसी से मठ को नाम और लोगप्रियता भी मिलती है नमबर साथ महामाया मंदिर रायपूर रायपूर में ग्यारवी सदी का मंदिर महामाया मंदिर खारून नदी तट पर पुराने किले क्षेत्र में स्थित है यह मंदिर देवी दुर्गा को समर्पित है और इसलिए नवरात्री और दुर्गा पूजा के समय बड़ी संख्या में भक्त यहां आते हैं मंदिर पर इसर में महाकाली, बद्रकाली, भगवान शिव, भगवान हनुमान, भगवान विश्णू और भगवान हनुमान की मूर्तिया भी स्थापित हैं. इस मंदिर में दैनिक पूजा में भाग लेना धार्मिक लोगों के लिए एक शांत अनुभव हो सकता है. नमबर आठ, केवले धाम जैन मंदिर, रायपूर. केवले धाम जैन मंदिर रायपूर में सबसे प्रतिष्ठित धार्मिक स्थानों में से एक है. शहर के बाहरी इलाके में स्थित, यह मंदिर पूरी तरह से संग मरमर से बना है और एक पूर्ण वास्तुशिल्प सौंदर्य ह जगे की सुंदर्ता और शांती की प्रशंसा करने के अलावा, आप जैन धर्म के पवित्र घर में अपनी श्रद्धा अर्पित कर सकते हैं. वेदी पर आशिर्वाद लेने के बाद, आप मंदिर के आसपास के खूबसूरत बगीचों में भी कुछ समय बिता सकते हैं. गने जंगलों के बीच से घटारानी जर्ने तक ट्रैकिंग करना वास्तव में एक सासी व्यक्ति के लिए आनन दायक है. रायपूर के स्थानिय लोगों का सुझाव है कि इन जर्नों की यात्रा का सबसे अच्छा समय सितंबर से दिसंबर तक है, जब मानसून ने इसके जर् जुक्री जर्ने तक ले जा सकते हैं, हालां कि यहां कुछ दुकाने हैं जो जूस और फलों की चाट से लेकर मैगी नूडल्स तक सब कुछ बेचती हैं. नमबर दस, मरीन ड्राइव राइपुर और स्ट्रेचिंग करते हैं. आने वाली भीर की मांगों को पूरा करने के लिए पूरे मार्ग पर बहुत सारे फास्ट फूड स्टॉल और दुकाने हैं. यह थे राइपुर शहर के कुछ प्रमुख परेटन स्थल, इम में से आप कौन सी जगह घूमने जा चुके हैं? और स साथ ही आप किस राजे से इस वीडियो को देख रहे हैं? हमें कमेंट जरूर करें.